दोस्तों, आप सभी का Onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 13 नवंबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूँ, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन लगातार लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF जिसमें complete GK, science, current affair और Computer है, ये वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ में आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कल की वीडियो से मैं एक क्वेश्चन पूछूँगा जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर स्टीफन माइबर्ग ने संन्यास की घोषणा की है? तो ये मैंने कल की वीडियो में क्वेश्चन कवर कराया था, आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने 2022 पुरुष एकल पेरिस, अ, मास्टर्स खिताब जीता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा, फटाफट कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका राइट आंसर रहेगा होलगर रूने, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 1 का। आप इनको यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस बैंक ने एमएसएमई के लिए मर्चेंट वन अकाउंट लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है दोस्तों कोटक महिंद्रा बैंक ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 2 का। तीसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में India stone mart international exhibition के 11वें संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो India stone mart international exhibition की, अ, मेज़बानी दोस्तों करने वाला है बिल्कुल जयपुर, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 3 का। क्वेश्चन नंबर 4 आता है, हाल ही में E S C, अ, सॉरी, ई एस आई सी मातृत्व लाभ के लिए ऑनलाइन पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी भूपेंद्र यादव ने। ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर बी रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 है, हाल ही में आईएमएफ किस देश को आर्थिक संकट से निपटने के लिए 4.5 बिलियन डॉलर का ऋण प्रदान करेगा? तो पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी बांग्लादेश को। तो ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर 5 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 6 है, हाल ही में किसने मिडिल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव के लिए 2.5 अरब डॉलर की प्रतिबद्धता जताई है?
तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सऊदी अरब ने। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका सी रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में India agri business best state award किसने जीता है? और देखिए, अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है दोस्तों और कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस मैं आपको कवर कराता हूँ पूरी करंट अफेयर में, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। अपने हर एक व्हाट्सअप ग्रुप में, जितने भी व्हाट्सअप ग्रुप है आपके स्टडी से रिलेटेड, उनमें शेयर कर दिया करें। अपने भाई बहन जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वो भी कम समय में सारे करंट अफेयर याद कर लें, पढ़ लें। आप इस वीडियो को दो बार भी देख सकते हैं अगर आपको याद नहीं होता है, ठीक है। सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन बी हरियाणा, ठीक है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा बना है? तो आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल सही है, टसी गंग, यानी कि राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, बी। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हाल ही में नवी टेक्नोलॉजी ने किसे अपना Brand Ambassador बनाया है? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों option C, M S Dhoni को। तो ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में बिम्स्टेक के कृषि मंत्रियों की दूसरी बैठक की मेजबानी किसने की है? तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी रहेगा, भारत ने। तो यहाँ पर राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में वालोंग मेले का आयोजन किया है? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, right answer is option C. बारहवां क्वेश्चन है, विश्व नमोनिया दिवस कब मनाया जाता है? तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आपका दोस्तों ऑप्शन सी, बारह नवंबर को। तो ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बारे में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वर्ष 2022 के श्रीलाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान के लिए किस कथाकार के नाम की घोषणा की गई है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, जयनंदन, ठीक है, यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस मुक्केबाज खिलाड़ी ने ए एस बी सी एशियाई चैंपियनशिप के फाइनल स्वर्ण पदक हासिल कर लिया है? तो फोर्टीन का right answer option Parveen Hooda हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का।
क्वेश्चन नंबर 15 है, इंडिया एग्जिम बैंक ने दक्षिण अफ्रीका के किस बैंक के साथ इशूइंग बैंक करार किया है? तो 15 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अबास बैंक के साथ में, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। क्वेश्चन नंबर 16 है, हाल ही में किसने भारत के पहले सॉवरेन ग्रीन बॉन्ड फ्रेमवर्क को मंजूरी दी है? तो 16 का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, निर्मला सीतारमन जी ने। ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 16 का। क्वेश्चन नंबर 17 है, किस देश ने नीरज चोपड़ा को फ्रेंडशिप एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ऑप्शन ए हो जाएगा, स्विट्जरलैंड ने। तो ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर 17 का भाई। अगला क्वेश्चन आता है, किस देश ने भारत को अपनी मुद्रा निगरानी सूची से हटाया है? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, अमेरिका ने। उन्नीसवां क्वेश्चन आता है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 2023 के अंत तक राज्य को झुग्गी मुक्त बनाने की घोषणा की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। और उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा उड़ीसा ने। तो ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 20 है, एन आई I F L ने भारत में जापानी निवेश को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो बीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा Japan bank for international corporation, यानी कि जे बी आई सी ने। तो ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 20 का। ये हमारे 20 क्वेश्चन थे। अभी होमवर्क का क्वेश्चन और क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में बात कर लेते हैं। तो आज के होमवर्क के क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन है कि संगठन ने state of the global climate in 2022 report जारी की है। इसका आंसर मैं आपको कल की वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। जो भी हमारा होमवर्क का क्वेश्चन होता है वो नेक्स्ट डे उसका आंसर आपको मिल जाता है। तो प्लीज़ इसको ट्राई करिए बिल्कुल, अगर आप गलत सही जो भी कर पाते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, कागज का आविष्कार सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो इसके लिए मैं आपको 5 सेकंड का समय देता हूँ, आप ट्राई करके देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या सही रहता है। 5 सेकंड बाद मैं बता दूंगा। दोस्तों कागज का आविष्कार सबसे पहले हुआ था चीन में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी रहेगा। जो हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन था दोस्तों, वह था कि रिलायंस जियो ट्रू 5G सेवा कहाँ लॉन्च की गई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बेंगलोर और हैदराबाद में, यानी कि उपरोक्त दोनों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ठीक है भाई, तो ये था हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन।
और दोस्तों ये थी हमारी कंप्लीट वीडियो। आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक छोटा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करिए, अपने भाई बहन जो भी रिलेटिव हैं, जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक शेयर करिए। और 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है ये एक सौ पचहत्तर रुपये वाली, इसको डाउनलोड करके दोस्तों पढ़ना स्टार्ट करिए। बहुत ही ज़बरदस्त PDF है, ठीक है। इसमें complete GK, science, current affair, computer सब कुछ आपको मिल जाता है। हमें व्हाट्सअप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपको और भी एक्स्ट्रा PDF हम फ्री में प्रोवाइड करा देंगे अगर आप ये 175 का स्क्रीनशॉट हमें भेजते हैं। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।